So hey guys, welcome on this channel, Learn with Fun Biology So guys, as you know, कि अभी चल रहे हैं स्रीज लिटे टू दा मेल रप्रोक्टिव सिस्टम And guys, आज हम मेल रप्रोक्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ने वाले हैं इससे प्रिविएस दो वीडियो में भी मैंने मेल रप्रोक्टिव सिस्टम के बारे में बताया है अगर आपने वीडियो नहीं देख लिए तो डेफिनेटली देख लीजिए क्योंकि आपका कॉंसाइब बिलकुल अच्छे से किलर हो जाएगा इन प्रिविएस वीडियो मैंने आपसे बात की थी अबाट अब थे एक्स्टरनल जनिटीलिया अफ़ दे मेन के बारे में और आज के इस वीडियो के अंदर में आपसे बात करने वाली हूं about the internal genital organs of the male reproductive system के बारे में so क्या-क्या होते हैं internal genital organs testis, epididymis, vast difference, seminal vesicles, prostate gland and vulvo-uteral gland so guys आज के इस वीडियो के अंदर में से आप से डिसकस करूंगी testis, epididymis and vast difference के बारे में तेके so सबसे पहले हम इन तीनों चीज़ों समझेंगे and the next video मैं आप से समाल vesicle, prostate gland and vulvo-uteral gland के बारे में बात करने वाली हूँ so testis the testis are the two oval-shaped male organs that produce sperm and hormone testosterone testosterone जो कि primary sex male hormone होता है ठीक है, male के अंदर testosterone होता ही होता है और यह जो testis होती है, यह male की body में दो होती है जो कि scrotum के अंदर रहती है, ठीक है so testis दो हो गई और shape कैसे होती है, oval-shaped की होती है each testis is made of tightly coiled structures called the semniferous tubules और इन semniferous tubules के अंदर होता है production of sperms among tubules are cells that produce testosterone और इनके बीच में जो cells होती है, इन semniferous tubules के बीच में वो प्रड्यूस करती है testis करती है testis करों को और जो semniferous tubules होती है यह बनाती है sperm को ठीक है तो I think अभी इतना वाला point आपका अच्छे से clear हो गया होगा कि semniferous tubules और testis करों कहां जे बनता है the epididymus is a tightly coiled tubes against the testicles एक type की tube होती है जो की tight होती है और किसके against होती है testicles के it acts as a maturation and storage place for sperm so sperm कहां पर store होता है और कहां पर mature होता है the epididymus so अच्छे से याद रखेगा कि sperm कहां पर mature होता है और कहां पर store होता है क्योंकि यह question बहुत जादा frequently पूछे जाता है और आपको पता भी होना चाहिए कि कहां पर formation हो रहा है sperm का कहां पर वो mature हो रहे हैं कहां पर store होते हैं कि जब तक ejaculation ना हो तब तक store हो के कहां पर रहते हैं after that next is the vast difference जिसको हम ductus difference भी कहते हैं the vast difference is a thin tube that start from the epididymus to the urethra and the penis so epididymus से male के penis तक ठीक है का जो पार्ट है वो है vast difference they transport sperm from the epididymus in anticipation of ejaculation जब ejaculation हो रहा होता है at that time epididymus में जो sperm है store किया हुआ उसको ejaculate करने में कौन help करता है vast difference so vast difference क्या है यह पतली सी tube होती है जो की start कहां से होती है from the epididymus to the urethra in the penis penis के अंदर अंदर होता है वहां तक की होती है और यह sperm को transport करती है from the epididymus in anticipation of ejaculation so guys I hope कि अभी तक मैंने आपको जितनी भी चीज़ें पढ़ाई है वो अच्छे सही killer होगी हो क्योंकि जब तक आप समझोगे नहीं कि कहां पर sperm का formation हो रहा है कहां पर वो store हो रहे है और उसका क्या पूरा path है तब तक आप अच्छे से नहीं समझ पाओगे क्योंकि मुझे पता है कि आधे घंटे पैटके कोई भी नहीं पढ़ सकता तो मैंने शौर्ट वीडियो बनाई हुई है प्ले लिस्ट अबलेवल है आपके लिए आप सिंपली सर्च करो लर्न विद फन मेल प्रटर सिस्टम तो आपको मिल जाएगा पूरा मेरा वीडियो तो आप सथरीक से सारे वीडियो देख सकते हो वैसे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जो आप क्लिक करोगे तो वहाँ पर एक लिंक मिल जाएगा इपर आप कमेंट करने जाओ पर तो वहाँ पर भी आपको एक लिंक मिल जाएगा टिक या तिल दन गाइस बाइबाइ टेक केर थैंक यू सो मच लाइक दूस वीडियो एं सब्सक्राइम आइड यूटीव चैनल अलसो